Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीप टर्मिनोलॉजी के बारे में। आप सभी ने वेंटिलेटर मशीन पर एक टर्मिनोलॉजी लिखी हुई देखी होगी जिसको हम बोलते हैं पीप। तो बेसिकली पीप टर्मिनोलॉजी क्या डिफाइन करती है, ये वेंटिलेटर में क्यों ज़रूरी होती है और पीप से हमें क्या पता चलता है, आज की वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, पीप जिसका मतलब होता है positive expiratory end way pressure. आप सभी ने वेंटिलेटर मशीन देखी होगी जिस पर हमें पीप और एफ आई ओ टू नज़र आता है। तो बेसिकली ये पीप डिफाइन क्या करता है दोस्तों, पीप को समझे उससे पहले हम समझते हैं ब्रीदिंग साइकिल के बारे में। दोस्तों, हमारी ब्रीदिंग साइकिल में दो फेज़ होते हैं, एक होता है इंस्पिरेटरी फेज़ और एक होता है एक्सपिरेटरी फेज़। इंस्पिरेटरी फेज़ में हम क्या करते हैं, गहरा सांस अंदर लेते हैं और एक्सपिरेटरी फेज़ में हम गहरा सांस हमारे मुंह से बाहर निकालते हैं, हमारी नाक से बाहर निकालते हैं। तो बेसिकली इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी फेज़ का ही इंपॉर्टेंस होता है पीप के अंदर। पीप का मतलब होता है positive expiratory end way pressure, यानी कि एक ऐसा प्रेशर जो एक्सपिरेटरी फेज़ के अंदर पेशेंट को दिया जाए मशीन के द्वारा। दोस्तों, इसका फ़ायदा क्या होता है कि जब एक्सपिरेटरी फेज़ के अंदर मशीन पेशेंट को पॉजिटिव एंडवे प्रेशर देती है, इससे होता क्या है कि जो हमारे एल्वियोलाई हैं और जो हमारी डिस्टल एयरवे है उनको हम प्रिवेंट कर सकते हैं अर्ली क्लोजर से। यानी कि एक्सपिरेटरी फेज़ के दौरान जब हम पीप देते हैं, यानी कि पॉजिटिव एक्सपिरेटरी एंडवे प्रेशर देते हैं, तो हम हमारे एल्वियोलाई और डिस्टल एयरवेज को अर्ली क्लोज होने से रोकते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारे जो ऑक्सीजन एक्सचेंज होता है एल्वियोलाई के अंदर उसका टाइम बढ़ जाता है और पेशेंट ज़्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम कर पाता है। यानी कि जब पेशेंट को ऑक्सीजन टाइम आपको बढ़ाना हो, जब उसका ऑक्सीजन एक्सचेंज जब आपको बढ़ाना होता है तो आप पेशेंट का पीप बढ़ा देते हैं। तो पीप बढ़ाने से क्या होता है कि उसको एक्सपिरेटरी फेज़ में ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है, यानी कि ज़्यादा पॉजिटिव प्रेशर मशीन की तरफ से दिया जाता है, जिससे कि एल्वियोलाई और डिस्टल एयरवेज के अर्ली क्लोजर को हम प्रिवेंट कर देते हैं। अब बात करते हैं पीप की आवश्यकता किन केसों में होती है। जब पेशेंट ज़्यादा हाइपोक्सीमिया में जा रहा हो, रिफ्रैक्टरी हाइपोक्सीमिया में जा रहा हो, या फिर जब पेशेंट का ऑक्सीजन मेंटेन ना हो high F I O two setting पर, उस केस में डॉक्टर्स प्रिफर करते हैं पीप को बढ़ाना। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया पीप क्या होता है और पीप बेसिकली क्यों इस्तेमाल किया जाता है वेंटिलेशन मशीन के अंदर, इसका एम क्या होता है। तो दोस्तों, आज की जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.